हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। तो बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी शुरू होने वाली है। इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के फर्स्ट टेस्ट को लेकर मैं आपको यहाँ पे प्रीव्यू देने वाला हूँ, जहाँ पे हम पिच रिपोर्ट पर बात करेंगे, दोनों ही टीमों की क्या प्लेइंग 11 होने वाली है और इंपैक्टफुल प्लेयर कौन होने वाले हैं, तो उसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। अगर आप यह वीडियो पहली बार देख रहे हो तो उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट बॉक्स में बताएं कौन सी टीम जीतने वाली है और कौन सा खिलाड़ी इंपैक्टफुल होने वाला है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इनका मुकाबला हो कहाँ रहा है। तो इनका मुकाबला नागपुर में vidharbha cricket association stadium में हो रहा है, जो कि काफ़ी शानदार स्टेडियम है, बट यहाँ पर ज़्यादा टेस्ट मैचेस नहीं हुए। काफ़ी लंबे अंतराल के बाद यहाँ टेस्ट मैच हो रहा है। तो यहाँ पे कुछ पिच रिपोर्ट या पिच स्टैट्स बता देता हूँ, फिर यहाँ पे पहला मुकाबला कब खेला गया और प्रीवियस मुकाबला कब खेला गया उसके ऊपर भी चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर अगर बात करूँ तो 6 मुकाबले यहाँ पर हुए हैं। पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम 2 मुकाबले जीती है और पहले गेंदबाजी करने वाली टीम 3 मुकाबले जीती है और एक मैच यहाँ पर ड्रॉ रहा था। और यहाँ मैं अगर एवरेज इनिंग बताऊँ तो फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 345 है, सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर 418 है, थर्ड इनिंग का जो एवरेज स्कोर है वो 261 है, फोर्थ इनिंग का एवरेज स्कोर 209 है। तो यहाँ पे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि जो भी टीम टॉस जीतेगी वो चाहे बल्लेबाजी ले या फिर गेंदबाजी ले, फोर्थ इनिंग यहाँ पर ईजी बिल्कुल नहीं रहने वाली। बाद में जो पिच है वो फटने लगेगी और वो चाहे स्पिनर्स हो या पेसर्स हो, दोनों को बैलेंस मदद देगी और बल्लेबाजों के लिए यह पिच जो है वो कब्रगाह होने वाली है। तो यहाँ पर मैं यहाँ की हिस्ट्री बताऊँ तो इस स्टेडियम में पहला मुकाबला आपका 2008 में हुआ था, जो कि इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच में हुआ था, जहाँ पे इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को 172 रन से हराया था और काफ़ी वन साइडेडली मुकाबला था वो। और मैं यहाँ बात करूँ कि यहाँ पे लास्ट मुकाबला इंडिया वर्सेस श्रीलंका के बीच 2017 में हुआ था, जो कि इंडिया ने इनिंग डिफीट दी थी श्रीलंका को 239 रन से। और उस मुकाबले में विराट कोहली ने काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त 200 प्लस स्कोर किया था और रोहित शर्मा, चेतेश्वर पुजारा ने भी और मुरली विजय ने भी शतक जड़े थे। तो यहाँ पे बैटिंग कंडीशन इंडिया ने दिखाई थी शुरू में जब यहाँ पे लास्ट टाइम खेले थे। तो यहाँ पर मैं बताऊँ तो बैलेंस पिच आपको देखने को मिलने वाली है। ऐसा नहीं कि स्पिनर्स के लिए वन साइडेड पिच बना देंगे, थोड़ा बैलेंस पिच बनाने की कोशिश होगी जहाँ पे पेसर्स के लिए भी और स्पिनर्स के लिए भी समतल मदद होगी और बल्लेबाजी करना भी इतना ज़्यादा आसान नहीं रहने वाला। और मैं बताऊं कि यहाँ पर दोनों ही टीमों का प्लेइंग 11 क्या होने वाला है। तो इंडिया की जो समस्या काफ़ी सारी है, सूर्य कुमार यादव को खिलाएं, ईशान किशन या फिर KS Bharat, कौन खेलेगा ये सबसे बड़ा सवाल आ रहा है। ये क्या ईशान किशन को एज अ विकेट कीपर खिलाएंगे और श्रेयस अय्यर बाहर हुए तो उनकी जगह कौन लेगा, तो इसके जवाब आपको थोड़ी देर में मिल जाएंगे। तो इंडिया का जो प्लेइंग 11 है उसमें आपको रोहित शर्मा, KL Rahul देखने को मिलेंगे, ये वापसी कर रहे हैं। Then आपके चेतेश्वर पुजारा, then Virat Kohli, Shubman Gill, KS Bharat आपको देखने को मिलने वाले हैं। Then आपके रविंद्र जडेजा और अश्विन, then Umesh Yadav, Mohammed Shami और मोहम्मद सिराज, ये आपको भारत की प्लेइंग 11 देखने को मिलने वाली है और इससे मिलती जुलती ही दिखेगी। या फिर और मैं बताऊं तो कि ऑस्ट्रेलिया की प्लेइंग 11 क्या होने वाली है। उस्मान ख्वाजा और डेविड वार्नर उनकी तरफ से ओपनिंग करेंगे। तीसरे नंबर पर Marnus Labuschagne, then Steven Smith, then Travis Head दिखेंगे, then Alex Carey दिखेंगे। Then आपको देखने को मिलने वाले हैं Ashton Agar, then Nathan Lyon. Lyon के बाद आपको देखने को मिलेंगे पैट कमिंस, के बाद मर्फी या फिर स्कॉट बॉलैंड। अब मैं बताऊं कि दोनों ही टीमों की तरफ से इंपैक्टफुल प्लेयर कौन कौन हो सकते हैं। तो दो दो खिलाड़ी मैं बताऊंगा दोनों टीमों से जो कि काफ़ी ज़्यादा निखर कर सामने आ सकते हैं। भारतीय टीम की तरफ से मैं बात करूं तो सिराज एक पेसर है, वो एक इंडिया की तरफ से इंपैक्टफुल खिलाड़ी दिखेंगे और शुभमन गिल, उनका रोल बहुत ही शानदार होने वाला है और वो इस मैच में कुछ ना कुछ कमाल करने वाले हैं। वही मैं ऑस्ट्रेलिया की तरफ से बात करूँ तो मार्नस लाबुशेन से मुझे उम्मीद है कि वो कुछ कमाल कर पाएंगे और उनकी गेंदबाजी में नथन लायन से मुझे उम्मीद है कि वो भी कुछ कमाल की गेंदबाजी करते पाएंगे। तो I hope जो मैंने आपको बताया है, आप बताइए कि आपके हिसाब से कौन इम्पैक्टफुल प्लेयर होने वाला है और पिच की तरफ से आप क्या समझते हो। मैंने तो अपना एक्सपीरियंस दे दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। कमेंट बॉक्स में बताएं कि आप किसको सपोर्ट कर रहे हो और आपकी तरफ से क्या प्लेइंग 11 होने वाली है और कुछ नया देखने को मिलेगा या फिर नहीं। अगर कोई अपडेट होगी फर्स्ट टेस्ट से पहले मैं आपको अपडेट दे दूंगा। अगर आप दिलचस्पी रखते हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।